हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लेकर आए हैं क्लास ट्वेल्व वालों के लिए दोस्तों Chemistry का रसायन विज्ञान का दोस्तों Chapter Wise Questions, ठीक है। चैप्टर नंबर सिक्स को लेकर आए हैं। इनसे पहले हम लोगों ने एक से पाँच तक कर रखा है दोस्तों, जितने भी छात्र नहीं देखे हैं वो जाके देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने बता रखे हैं आप लोगों के लिए, ठीक है ना। और Chemistry के यहाँ पे टोटल फाइव चैप्टर हम लोगों ने कंप्लीट कर रखा है Objective type Question, जो आप सभी के एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए, तत्वों के निष्कर्षण के सामान्य सिद्धांत, general principle and process of isolation of elements, इस चैप्टर से जितने भी प्रश्न अभी तक बोर्ड एग्जाम्स में पूछे गए हैं Bihar Board में, वो सारे क्वेश्चंस हम लोग करेंगे ही करेंगे। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों वो भी मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जितने भी छात्र Bihar Board के हैं और आने वाले बोर्ड परीक्षा में शामिल होने वाले हैं दोस्तों दो हज़ार तेईस के बोर्ड परीक्षा में, तो ये चैनल आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे क्लास ट्वेल्व इंटर एग्जाम दो हज़ार तेईस top most objective MCQ type question, और ये सारे क्वेश्चन एग्जाम ऑन न्यू पैटर्न पे है, बेस्ड ऑन बोर्ड एग्जाम। और भी काफ़ी सारे क्वेश्चन का practice set करना चाहते हैं दोस्तों तो आप हमारे इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं। ये इसी चैनल का ऑफिशियल वेबसाइट है star study point dot com, Google पे लिखे या फिर लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सीधा देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। आप PDF लेने के लिए दोस्तों टेलीग्राम पे भी जुड़ जाइए, ठीक है ना। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर टेलीग्राम पे आप लोग सर्च कर सकते हो स्टार स्टडी पॉइंट, यही सर्च करोगे तो आपको टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, क्योंकि वहीं पे आप लोग को इसका PDF देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों, आप मुझे फॉलो भी कर सकते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब, सभी जगह मैं आप लोग को इसी नाम से मिल जाऊंगा, स्टार स्टडी पॉइंट के नेम से, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं तत्वों के निष्कर्षण के समान सिद्धांत का। पहला प्रश्न हमारे पास दोस्तों कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन जिंक का अयस्क नहीं है, ठीक है ना। देखिए जिंक का ओर्स पूछा गया है दोस्तों, ओर्स ऑफ जिंक, ठीक है ना, ओर्स ऑफ जिंक नहीं है। तो तीन है दोस्तों इसमें से और एक नहीं होगा, बताना है आप लोगों को। देखिए दोस्तों जिंक ब्लेड है, कैलेमाइन है, जिंकाइट भी है, लेकिन बॉक्साइट, देखिए बॉक्साइट जो है दोस्तों ये एल्युमिनियम का है, ठीक है ना, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी इज द करेक्ट हो जाएगी, जो जिंक अयस्क का, जिंक का अयस्क नहीं है, ठीक है ना, ये एल्युमिनियम का है। समझ में आ रहा है ना बात। चलिए अगला प्रश्न सेकेंड नंबर, कहा गया कि दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ठीक है। जितने भी छात्र इंग्लिश मीडियम वाले हैं दोस्तों, तो इंग्लिश मीडियम में आप लोगों को भी मिल जाएंगे यहाँ पे क्वेश्चन आंसर वेबसाइट पे सभी चैप्टर का अपलोडेड कर दिए गए हैं, जाके आप लोग practice set कर सकते हो जितने भी छात्र इंग्लिश मीडियम के हैं, ठीक है, या फिर आप practice set कर सकते हो यहाँ पे भी यूट्यूब पे। देखिए कौन सा कथन सही है, क्या सभी अयस्क खनिज होते हैं, सभी खनिज अयस्क होते हैं, सभी क्षार भस्म नहीं है, इनमें से सभी। देखिए दोस्तों जितने भी अयस्क है ना, जितने भी अयस्क है सभी अयस्क वो खनिज होते हैं दोस्तों, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पे एक करेक्ट हो जाएगा। जितने भी ओर्स है मतलब अयस्क है दोस्तों, ये सारे क्या है आपका ये सारे क्या है आपका दोस्तों, खनिज है, ठीक है ना, खनिज है। समझ में आ रही ना बात। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सभी अयस्क खनिज होते हैं, सभी खनिज अयस्क होते हैं, बिल्कुल गलत हो जाएगा। सभी क्षार भस्म नहीं है, ये भी गलत है, इनमें सभी, तो ये तो होगा ही नहीं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं थर्ड नंबर कि खनिज जिससे धातु का निष्कर्षण होता है कहा जाता है। देखिए दोस्तों उस तरह के खनिज जिनसे धातु का निष्कर्षण होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अयस्क, गैंग, स्लैग या फिर इनमें से कोई नहीं। जब भी किसी धातु का निष्कर्षण होता है दोस्तों तो उसको हम लोग बोलते हैं ओर्स, मतलब अयस्क बोलते हैं। तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों, राइट, ठीक है। और अशुद्धि को हम लोग जानते हैं गैंग बोलते हैं, स्लैग बोलते हैं, इस सबको दूसरे भाषा में बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जिस भी धातु का निष्कर्षण हो रहा है खनिज के रूप में तो ये अयस्क कहलाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं चार नंबर, कॉपर का मुख्य अयस्क क्या है? कॉपर का मुख्य अयस्क, चार ऑप्शंस दिए गए हैं दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए ये सारे प्रश्न पूछे गए हैं, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये सारे प्रश्न पूछा हुआ है, ठीक है ना। तो जो पूछा हुआ वो भी बताऊंगा, जो नहीं पूछा हुआ है मतलब जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो भी मैं बताऊंगा चैप्टर वाइज, ठीक है ना। कॉपर का मुख्य अयस्क के बारे में पूछा गया है, तो कॉपर का मुख्य अयस्क होता है दोस्तों कॉपर ग्लांस। क्या होता है? कॉपर ग्लांस। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही हो जाएगी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, लोहे का मुख्य अयस्क। देखिए सभी है दोस्तों, है ना, यहाँ पे भी तो मुख्य अयस्क के बारे में पूछा जा रहा था, ठीक है ना, लेकिन कॉपर ग्लांस यहाँ पे मुख्य अयस्क, कॉपर का अयस्क इसमें काफ़ी सारे हैं, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे देखो मैग-, मैग्नेटाइट, सिडेराइट, हेमेटाइट, ये सारे हैं, लेकिन मुख्य अयस्क की बात हो रही है दोस्तों, है ना, तो मुख्य अयस्क यहाँ पे हेमेटाइट हो जाएगा, ठीक है ना, हेमेटाइट। कहीं कहीं दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलेंगे इनमें से सभी, ठीक है। तो इस तरह के प्रश्न दोस्तों ये एग्जामिनर के ऊपर है, क्या मुख्य अयस्क के रूप में ये तीनों मान लेते हैं या फिर हेमेटाइट को मानते हैं, क्योंकि हेमेटाइट जो है लोहे का मुख्य अयस्क माना जाता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन सी या फिर डी दोनों हो सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग छः नंबर, कॉपर धातु का शोधन निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा किया जाता है? कॉपर धातु का शोधन निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा किया जाता है, यही प्रश्न है दोस्तों हमारा। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका वैद्युत अपघटनी शोधन, जो ऑप्शन नंबर ए में है यही करेक्ट हो जाएगा, वैद्युत अपघटनी शोधन। अगला प्रश्न देखते हैं, जिंक ब्लेंड अयस्क का सांद्रण किस विधि से होता है? तो जिंक ब्लेंड अयस्क का जो सांद्रण होता है दोस्तों वो किस विधि के द्वारा यहाँ पे बताया गया है, किस विधि से होता है, उसका नाम है फेन उत्प्लावन विधि। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, फेन उत्प्लावन विधि। अगला है हमारा कि देखो अयस्क में उपस्थित अशुद्धि को क्या बोलते हैं। इससे पहले मैंने आप लोगों को बताया था दोस्तों कि खनिज जिसे धातु का निष्कर्षण होता है उसको हम लोग अयस्क बोलते हैं, लेकिन अयस्क में उपस्थित कुछ अशुद्धि रह जाते हैं उसको हम लोग फ्लक्स, गैंग, स्लैग या फिर मिश्र धातु क्या बोलते हैं। तो अयस्क में उपस्थित अशुद्धि को गैंग बोला जाता है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा गैंग, ठीक है। चलिए नौ नंबर है दोस्तों कि कॉपर पायराइट का सूत्र क्या होता है। तो कॉपर पायराइट का अनुसूत्र पूछा गया, देखिए कितने बार एग्जाम में पूछा गया, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। तो कॉपर पायराइट का जो सूत्र होता है दोस्तों वो होता है आपका C U F E S two, जो ऑप्शन नंबर आपका बी में है दोस्तों यही करेक्ट हो जाएगी, C U F E S two. चलिए अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, दस नंबर की एल्यूमिनियम का अयस्क क्या है। तो मैंने आप लोगों को बताया था दोस्तों एल्यूमिनियम का अयस्क बॉक्साइट है तो होता है, जो ऑप्शन नंबर आपका ए में है बॉक्साइट, ठीक है ना। चलिए एल्यूमिनियम का तेरह परमाणु संख्या। अगला है हमारा दोस्तों कि मालाकाइट अयस्क है। तो मालाकाइट जो अयस्क है किसका, लोहा का, कॉपर, सिल्वर, जिंक। तो मालाकाइट जो अयस्क है दोस्तों वो आपका कॉपर का है, ठीक है ना। क्या है दोस्तों, कॉपर का है यहाँ पे मालाकाइट, ठीक है। चलिए अगला है हमारा कि सिल्वर युक्त अयस्क है। सिल्वर युक्त मतलब सिल्वर जिसमें है दोस्तों, है ना, सिल्वर युक्त। तो देखिए सिल्वर युक्त जो अयस्क यहाँ पे पूछा गया है उसमें से आपको यहाँ पे से उत्तर हो जाएगा सिल्वर ग्लांस। सिल्वर ग्लांस में दोस्तों सिल्वर हो पाया जाता है, इसलिए यहाँ पे सिल्वर युक्त अयस्क के बारे में पूछा गया, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगी। अगला है हमारा तेरह नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु भूपर्पटी में प्रचुर मात्रा में पाई जाती है, फिर प्रचुरता से पाई जाती है। तो देखिए दोस्तों धर, धरती पर भूपर्पटी में सबसे प्रचुर, सबसे ज़्यादा जो मात्रा में पाई जाती है धातु का नाम मैग्नीशियम, सोडियम, एल्यूमिनियम या फिर लोहा। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों आपका एल्यूमिनियम। क्या होता है, सियाल होता है ना, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा एल्यूमिनियम, ठीक है। चलिए सिनेबार कहा जाता है, तो सिनेबार जो कहा जाता है दोस्तों वो एच जी एस को बोला जाता है सिनेबार। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट करेक्ट हो जाएगा सिनेबार। अगला है हमारा प्रश्न दोस्तों, कहा गया है कि पायराइट को गर्म करके सल्फर का निष्कासन कहलाता है। पायराइट को जब गर्म करते हैं तो सल्फर का जो निष्कासन कहलाता है दोस्तों उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ये परिभाषा है, तो सही उत्तर यहाँ पे हो जाएगा भर्जन। क्या हो जाएगा, भर्जन, ठीक है। अगला है हमारा कि निम्नलिखित में से कार्बोनेट अयस्क कौन सा है। तो कार्बोनेट अयस्क के बारे में यहाँ पे पूछा गया है, तो सोलह का दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन कार्बोनेट अयस्क है, तो हो जाएगा मैलेकाइट। क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी मैलेकाइट। अगला हमारा कि कैसीटेराइट अयस्क है, तो कैसीटेराइट जो अयस्क है दोस्तों किसका, तो ये है एस एन का, किसका, टीन का है दोस्तों कैसीटेराइट। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी इज द करेक्ट. अगला है हमारा दोस्तों कि निम्नलिखित में से वह लवण जो खनिजों में सबसे खनिजों में सबसे कम पाया जाता है, ठीक है, क्लोराइड, सल्फेट, सल्फाइड या फिर नाइट्रेट। तो निम्नलिखित में से वह लवण जो खनिजों में सबसे कम पाया जाता है दोस्तों, वो आपका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे। जो सबसे कम पाया जाता है ना वो होता है नाइट्रेट। क्या होता है दोस्तों यहाँ पे? नाइट्रेट। ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा डी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। कहा गया है कि कॉपर पायराइट का अयस्क है, तो कॉपर पायराइट जो अयस्क है किसका, ठीक है ना, कॉपर पायराइट। तो कॉपर पायराइट जो है दोस्तों, कॉपर पायराइट ये अयस्क है किसका दोस्तों? ये आपका सीयू का। किसका? सीयू का, ठीक है ना। चलिए हमारे पास अगला प्रश्न है दोस्तों, कहा गया कि गैंग और फ्लक्स मिलकर बनाता है। देखिए अशुद्धि अयस्क में जो उपस्थित अशुद्धि बोलते हैं हम लोग, उसको गैंग बोलते हैं, लेकिन जब गैंग और फ्लक्स दोनों आपस में मिलता है दोस्तों उसको हम लोग खनिज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? खनिज, ठीक है। चलिए अस्प्लेटर, अस्पेलटर, ठीक है ना, अस्पेल्टर क्या है? अस्पेल्टर जो है दोस्तों ये क्या है? तो ये अशुद्ध जिंक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, अशुद्ध जिंक पूछा हुआ है प्रश्न। अगला है हमारा कि डोलामाइट खनिज में पाया जाता है। तो डोलामाइट जो खनिज में पाया जाता है दोस्तों वो किस खनिज में पाया जाता है? तो वो होता है मैग्नीशियम में, एमजी में। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ए करेक्ट हो जाएगा। अगला है हमारा कि नीला थोथा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो नीला थोथा का जो रासायनिक सूत्र है दोस्तों वो है आपका C U S O four into five H two O. Option number आपका बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। C U S O four into five H two O याद रखिएगा, नीला थोथा, ठीक है ना, कॉपर सल्फेट। अगला है हमारा कि एन ए ओ एच इनमें से किसे कहा जाता है? तो जानते होंगे दोस्तों कास्टिक सोडा को सोडियम हाइड्रोक्साइड भी बोलता है, तो एन ए ओ एच हो जाएगा यहाँ पे सोडियम हाइड्रोक्साइड कास्टिक सोडा, जो ऑप्शन नंबर आपका ए में है करेक्ट हो जाएगी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। कहा गया है कि सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किया जाता है किस विधि द्वारा? पूछा हुआ प्रश्न है लेटेस्ट कि सल्फाइड अयस्कों का जो सांद्रण होता है उसको हम लोग बोलते हैं फेन उत्प्लावन विधि के द्वारा किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन हमारा दोस्तों कि गैलेना किसका अयस्क है? तो गैलेना दोस्तों जो अयस्क है वो है आपका पीबी का, ठीक है ना। तो याद रखिएगा यहाँ पे पीबी करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे टोटल 26 क्वेश्चंस किए हैं, ठीक है ना। तत्वों के निष्कर्षण के समान सिद्धांत चैप्टर नंबर 6 से। इसके आगे हम लोग पी ब्लॉक तत्व देखेंगे दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं लेकर आने वाला हूँ हर एक सब्जेक्ट का। और आप लोग लाइव टेस्ट के माध्यम से अगर तैयारी करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे डालूंगा, ठीक है। और आप लोग को चैनल के माध्यम से भी लाइव क्लासेज होने वाली है दोस्तों बहुत जल्द, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियोज में आप लोग इस तरह क्वेश्चन तैयार कर लीजिए इस चैप्टर से, इतने सारे में ही पूछे जाएंगे, ठीक है। अगले वीडियो में मैं आप लोग को अगले चैप्टर के लेकर आऊँगा और साथ में आप लोग को physics, biology, mathematics, Hindi, English का भी लेके आने वाला हूँ दोस्तों चैप्टर वाइज प्रश्न, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियोज में, तब तक के लिए आप लोग पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।